रिती शब्द का अर्थ एम स्वरूप सरुप्रथम वामन ने संस्कृत साहित में रिती शब्द का प्रियोग किया वामन के अनुशार विश्ष्टा पद रचना रिती वामन ने इसे कावे की आत्मा स्विकार किया पर आगे चलकर कावे के अन्य संपरदायों अलंकार वक्रोक्ती रस के समान रिती संपरदाय की महतार नस्ट हो गई और हिंदी में रिती शब्द का अर्थ विद्यापती के समय से एक अन्य अर्थ में होने लगा वै है कावे रचना पदती तथा उसका निर्दर्शक सास्त्र अते रिती काल तक आते आते रिती शब्द का अर्थ रस अलंकार शब्द शक्ती छंद आदी काव्यांगों का पण ही रह गया और वामन द्वारा ग्रहित आर्थ में इसका व्यापक रूप हो गया अतह हिंदी सायत में रिती का आर्थ सभी कावे सिद्धांदों के आधार पर कावी रचना हो गया रिती कावे से अभिप्राए जो रचना विशिष्ट पदती अथ्वा नियमों को द्रश रिती काल का जो समय निर्धारित किया गया है वो आचारे राम चन्र सुकल ने हिंदी सायत के इतियास में समध 1700 से लेकर के समध 1900 तक के काल को उत्तरमद्द काल एम रिती काल के नाम से परिभासित किया है रिती काल का जो नाम करन है इसको लेकर के विद्वानों के अलग अलग मत हैं और उन मतों के पीछे उनके तरक हैं जो ये हैं आचारे राम चन्र सुकल के अनुशार उत्तरमद्द काल एम रिती काल